अधिक मुनाफे का लालच देकर दो लोगों को करोड़ों रुपए से ठगने का मामला नागपुर में सामने आया है। यह घटना एक कलमना और गिट्टी खदान पुलिस थाना अंतर्गत सामने आई है।
मिली जानकारी के अनुसार कलमना थाना अंतर्गत आने वाले प्लॉट नंबर आठ पानी की टंकी के समीप नेताजी नगर निवासी फिरियादी कांतिलाल मकवाना को हैदराबाद निवासी आरोपी सतीश रेड्डी, जयराम मेघ पाटिल ने कांतिलाल को विमान के कबाड़ी स्कीम में निवेश करने पर तीन से चार महीने में आठ से दस प्रतिशत राशि मुनाफे के रूप में मिलने का लालच दिया। इनकी बातों में आकर कांतिलाल ने सतानवे लाख रुपए की राशि निवेश की, किंतु काफी दिनों बाद भी जब राशि नहीं लौटाई गई और उस पर कोई ब्याज भी उन्हें नहीं मिला तो कांतिलाल को अपने ठगे जाने का एहसास हुआ। तब इस घटना की शिकायत पुलिस में की गई। पुलिस ने भानवी की धारा के तहत मामला दर्ज किया। गिट्टी खदान पुलिस थाना अंतर्गत भी एक महिला को जीबीएस यूनिकॉर्न में ज्यादा निवेश करने का लालच देकर करीब नौ लाख बयानवे हजार रुपए से ठगा है। योगेंद्र नगर इंदिरा गांधी पुतले के पास बोरगांव निवासी फिरियादी सारिका उर्फ नलिनी ठाकरे को आरोपी उदयनगर निवासी ममता मड़के, आकाश नगर खेरडे ने मिलकर फिरियादी व उसके साथ ही 21 अन्य लोगों से जीबीएस यूनिकॉर्न अगरबत्ती के व्यवसाय में दस हजार पाँच सौ रुपए का निवेश करने के लिए मजबूर किया। इसके बदले में डेढ़ गुना राशि लौटाने का भरोसा देकर नौ लाख बयानवे हजार रुपए नकद गूगल पे, फोन पे से और प्रत्यक्ष मिलकर निवेश कराया। फिरियादी और उसके अन्य सहयोगी की ओर से निवेश की गई राशि की समय अवधि खत्म होने के बाद जब राशि मांगने के लिए वे पहुंचे तो आरोपी ने राशि देने में टालमोल किया। इस घटना की शिकायत पुलिस में की गई। पुलिस ने शिकायत के आधार पर भानवी की धारा के तहत मामला दर्ज किया है।